हेलो फ्रेंड्स, colourful threads में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बैग बनाना सीखेंगे जो मैंने पुरानी जीन्स और पर्दे के बचे हुए फैब्रिक से बनाया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बैग बनाने के लिए आप किसी भी तरह का कपड़ा ले सकते हैं जो थोड़ा सा मोटा हो। ये पुरानी जीन्स का कपड़ा है। मुझे इस कपड़े पर क्विल्टिंग करनी है तो पहले मैं इस पर मार्क कर लेती हूँ जिससे डिज़ाइन सही बने। अब इसी नाप का लाइनिंग का कपड़ा, फोम शीट और उसके ऊपर हम ये जीन्स का फैब्रिक रखेंगे। अब जो डिज़ाइन हमने बनाया है इसी के ऊपर से हमें मशीन चलानी है। पहले एक तरफ से चला लेंगे, फिर दूसरी तरफ से हम डिज़ाइन बनाएंगे। मैंने दोनों क्विल्टेड पार्ट रेडी कर लिए हैं। अब इसके नीचे हम ये पर्दे वाला कपड़ा जोड़ेंगे, इस तरह से स्टिच करेंगे। ये स्टिच हो गया है। अब इसके ऊपर एक सिलाई और चला लेंगे जिससे अच्छी तरह से बैठ जाए। दूसरा पार्ट भी इसी तरह बना लीजिए। इसे बीच से फोल्ड कर लेंगे। जो बंद साइड है उस तरफ से मैंने डेढ़ इंच पे मार्क किया है। इसे हल्की सी गोलाई देनी है। तो आप डेढ़ या एक इंच पे इस तरह से मार्क कर सकते हैं। और नीचे भी मैंने डेढ़ इंच पे ही मार्क किया है और इसे भी हल्की गोलाई दे दूंगी। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। मैंने cutting कर ली है। दोनों पार्ट्स हमें एक जैसे काटने हैं। बीच से फोल्ड करके हम इसके सेंटर पर निशान लगा लेंगे। सेंटर से करीब तीन इंच की दूरी पे हमें एक इंच की प्लीट लगानी है। तो पहले मैंने तीन इंच पे निशान लगाया है, फिर एक इंच की हमें प्लीट देनी है इस तरह से। दूसरी तरफ भी हमें इसी तरह से प्लीट देनी है। दूसरी साइड भी हम एक इंच की प्लीट लगाएंगे और उस पर सिलाई कर लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस तरह से प्लीट बन गई है। अब ऊपर से डेढ़ इंच पे मैं सिलाई करूंगी इस तरह से। यहाँ पे दोनों साइड डेढ़ इंच तक मैंने सिलाई लगा ली है। बैग के एक पार्ट को लाइनिंग के कपड़े के ऊपर रख देंगे और चारों तरफ से मार्क करके उसे काट लेंगे। मैंने थोड़ा बड़ा काटा है, हमें दो पीस काटने हैं।
अब बैग में लगाने के लिए हमें दो स्ट्रिप और कट करनी है। जहाँ हमने प्लीट लगाई थी तो ये पार्ट थोड़ा सा कम हो गया है, तो इसी के नाप से हमें स्ट्रिप कट करनी है। ये करीब साढ़े चार इंच चौड़ी है और चौदह इंच लंबी है। पहले मैं इसे क्विल्ट करूँगी। मैंने स्ट्रिप को क्विल्ट कर लिया है। अब इस स्ट्रिप को बैग के ऊपर वाले पार्ट पर रखेंगे और सिलाई चला लेंगे। अब ऊपर भी एक सिलाई लगा लेंगे जिससे अच्छी तरह से बैठ जाए। मैंने सेम साइज की दो स्ट्रिप और कट करी है। इस पे हमें जिपर लगाना है। दोनों स्ट्रिप को इस जिप से अटैच कर लेंगे। एक स्ट्रिप के ऊपर हम जिप को उल्टा करके रखेंगे और सिलाई चला लेंगे। इसके ऊपर हमें प्रेस स्टिच चलानी है जिससे ये पूरी तरह बैठ जाए। अब दूसरी स्ट्रिप के ऊपर भी हम जिप को उल्टा करके रखेंगे और एक सिलाई चला लेंगे। अब हम बैग के स्ट्रैप बनाएंगे। उसके लिए हमने 24 इंच लंबा और 3 इंच चौड़ा कपड़ा लिया है। थोड़ा-थोड़ा हमें दोनों साइड से मोड़ लेना है और इस तरह से एक दूसरे के ऊपर रख देंगे और दोनों साइड हमें सिलाई चला लेनी है। सेंटर से तीन तीन इंच की दूर पे हम स्ट्रैप को रखेंगे और उसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। दोनों साइड स्ट्रैप लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर जिप वाली स्ट्रिप रखिए और सिलाई लगा लीजिए। इस बात का ध्यान रखेंगे कि जब हमने स्ट्रैप लगाए हैं उसके ऊपर आपको सिलाई लगानी है। स्ट्रिप अटैच हो गई है। अब ऊपर से एक सिलाई और लगा लेंगे। इसी तरह हमें बैग का जो दूसरा पार्ट है उसे भी रेडी कर लेना है। उसमें भी हमें स्ट्रिप अटैच कर लेनी है। हमने जो लाइनिंग का कपड़ा काटा था उसमें से एक पीस लेंगे और उसको इस तरह से फैलाकर हमें रखना है और जो जिप हमने लगाई है उस वाले स्ट्रिप में हमें इसको अटैच करना है। थोड़ा सा कपड़े को अंदर मोड़ लेंगे और वहीं से एक सिलाई हमें लगा लेनी है। दोनों का सेंटर मिला लेंगे, बैक के पार्ट का और जो हमारा लाइनिंग है उसका भी। बैक के साथ हमने लाइनिंग अटैच कर ली। हमें दूसरे पार्ट में भी इसी तरह से लाइनिंग को अटैच कर लेना है। अब जिप में हम रनर लगा लेंगे।
इसके बाद हमें बैग के दोनों पार्ट एक साइड कर लेने हैं और जो लाइनिंग का पार्ट है उसे एक साइड कर लेना है। अब इसके ऊपर से हमें सिलाई लगा लेनी है। बैग के दोनों पार्ट को अच्छी तरह से मिला लेंगे जिससे कोई ऊपर नीचे ना हो। स्ट्रेप अंदर साइड रखेंगे। दो तीन इंच हमने खुला रखा है जिसे सीधा कर सकें, बाकी चारों तरफ़ सिलाई लगा ली है। अब इसे सीधा कर लेंगे। हमारा सुंदर सा handbag तैयार हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।